Dear students, इस सेशन में, इससे पहले वाले सेशन में और आने वाले सेशंस में जो कुछ आपको सीखने का मौका मिल रहा है उसकी बुनियाद पर आप वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले videos आप तक पहुंच सके। हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी जा रही है, उस लिंक पर क्लिक कीजिए और दिए हुए टेस्ट को कंप्लीट कीजिए ताकि आपको पता चल सके कि आपने उस वीडियो में क्या कुछ सीखा है।
Dear students, in the last sessions we have learned about parts of speech, WH words and kinds of sentences. Now we are going to learn about types of tenses. आप लोगों को ये जहन नशीन करना है कि अगर हमें अंग्रेज़ी ज़बान पर उबूर हासिल करना है तो उसकी जो बुनियादी बातें हैं उसको समझना, उसे याद करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। लास्ट सेशन में हमने काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस पढ़ा। इस सेशन में हम टाइप्स ऑफ टेंसेस, ज़माने की किस्में पढ़ने जा रहे हैं। हमने देखा कि जुमलों की कुल चार किस्में हैं: assertive, imperative, interrogative and exclamatory. अब हम पढ़ने जा रहे हैं ज़माने की किस्में, टाइप्स ऑफ टेंसेस। याद रखिए, सेंटेंसेस और टेंसेस में फ़र्क है। Sentence, unit of words, it should be meaningful, it should be in order, it is called a sentence. Now today we are going to learn types of tenses, ज़माने की किस्में। There are three main types of tenses. ज़माने की कुल तीन अहम किस्में हैं। प्रेजेंट टेंस यानी ज़माना हाल, पास्ट टेंस ज़माना माजी, फ्यूचर टेंस ज़माना मुस्तकबिल। Now there are four sub types of tenses. हर एक ज़माने की चार मुख्तलिफ़ किस्में हैं। सिंपल टेंस, कंटिन्यूअस और progressive tense, perfect and perfect progressive tense. ज़माना हाल सादा, सॉरी ज़माना सादा ज़माना, जारी ज़माना, मुकम्मल ज़माना और मुकम्मल जारी ज़माना।
Now first one present simple tense, ज़माना हाल सादा। इसके Example है, अगर सब्जेक्ट आई रहा, यू यू वी दे रहा, तो उसके साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होता है और जुमला बनता है I go to school, you go to school, we go to school, they go to school. When we say I go to school, इसका मतलब होता है मैं स्कूल जाता हूँ। अगर सब्जेक्ट ही, शी और इट रहा तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाया जाता है। सेंटेंस से बनता है ही गोज़ टू स्कूल, वो स्कूल जाता है। आप लोग ये यहाँ पर ये याद रखिए कि जब हम टेंसेस पढ़ चुके होंगे उसके बाद जब हम जुमला फॉर्मेट करना सीखेंगे, जुमला बनाना सीखेंगे, तो उस वक्त इसका रिवीजन होगा। लेकिन फ़िलहाल ज़रूरी है कि आप टेंसेस का इंट्रोडक्शन अच्छी तरीके से समझ लें और उसे याद रखें। प्रेजेंट टेंस की दूसरी टाइप है प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस, यानी ज़माना हाल जारी। यहाँ पर जुमले जिस तरीके से होते हैं वो याद रखिए कि आई के साथ हेल्पिंग वर्ब एम का इस्तेमाल होता है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आई जी लगता है। इस तरीके से जुमला बनता है I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूँ। सब्जेक्ट अगर यू है, वी या दे है तो लगेगा helping verb are. You are going to school, तुम स्कूल जा रहे हो। He she it is going to school, he is going to school, हम इस, वो स्कूल जा रहा है। इस तरीके से ये जो सेंटेंसेस हैं वो फॉर्मेट किए जाते हैं। नेक्स्ट सब टाइप है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ज़माना हाल मुकम्मल। I have gone to school, याद रखिए आई यू वी दे के साथ हेल्पिंग वर्ब हैव इस्तेमाल होता है। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म सेंटेंस से बनता है I have gone to school, मैं स्कूल जा चुका हूँ। He she it has gone to school, अगर सब्जेक्ट ही शी या इट रहा तो उसके साथ हैज़ इस्तेमाल होगा। He has gone to school, वो स्कूल जा चुका है। अब यहाँ पर आपको याद ये रखना है कि किस तरीके से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट में हेल्पिंग वर्ब हैव और हैज़ इस्तेमाल होता है according to the subject, subject के मुताबिक। अगर subject I you we they है तो हैव इस्तेमाल होगा, ही she it है तो हैज़ इस्तेमाल होगा। और परफेक्ट टेंस में वर्ब हमेशा थर्ड फॉर्म में यूज होता है। Now present perfect continuous tense, ज़माना हाल मुकम्मल जारी।
इस तरीके के टेंस में आई you we they in subjects के साथ हैव का इस्तेमाल होता है। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगता है और हेल्पिंग वर्ब और वर्ब के दरमियान बीन का इजाफा होता है। तो सेंटेंस से बनता है I have been going to school, मैं स्कूल जाता रहा हूँ। यानी वो एक्शन जो अभी भी जारी है, पहले भी हो चुका है। He she it has been going to school, it he has been going to school, वो स्कूल जाता रहा है। इन दोनों में हैव और हैज़ का इस्तेमाल हुआ है according to the subject. Now fourth next type of tense is past simple tense. Past tense की पहली सब टाइप, चाहे सब्जेक्ट कुछ भी रहे, वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज़ होता है। I you we they he she it तमाम सब्जेक्ट के साथ वर्ब सेकंड फॉर्म में। आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ। आई वेंट, मैं गया। आई वेंट टू स्कूल, मैं स्कूल गया। यू वेंट, तुम गए। इस तरीके से पास्ट सिंपल टेंस ज़माना माजी सादा के जुमले होते हैं। Now next is past tense की second type past progressive tense, ज़माना माजी जारी। जिस तरीके से प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हमने देखा कि सब्जेक्ट के साथ उसकी मुनासबत से helping verb am is are का इस्तेमाल होता है, यहाँ पर वाज और वेयर का यूज़ होता है। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगता है। अगर subject I he she it रहा तो हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होगा वाज, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में लगेगा आईएनजी। अगर सब्जेक्ट यू वी दे रहा तो उसके साथ इस्तेमाल होगा हेल्पिंग वर्ब वेयर और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। आई वाज गोइंग, मैं जा रहा था। यू वेयर गोइंग, तुम जा रहे थे। नेक्स्ट पास्ट परफेक्ट टेंस, ज़माना माजी मुकम्मल। यहाँ पर अभी हम देख सकते हैं कि इन तमाम सब्जेक्ट के साथ हेल्पिंग वर्ब हैड का इस्तेमाल हुआ है। प्रेजेंट परफेक्ट में हेल्पिंग वर्ब हैव और हैज़ का इस्तेमाल होता है। पास्ट परफेक्ट में हेल्पिंग वर्ब हैड इस्तेमाल होता है, चाहे जो भी सब्जेक्ट रहे। आप लोग यहाँ पर ये चीज़ याद रखें कि ही शी की बजाय कोई नाम भी हो सकता है, कोई नाउन भी हो सकता है।
तो उसी मुनासबत से ये रूल वहाँ पर भी फॉलो किया जाएगा। पास्ट परफेक्ट टेंस में हेल्पिंग वर्ब हैड का इस्तेमाल होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म उसके बाद आता है। सेंटेंस से बनेगा I had gone, you had gone, we had gone. We had gone, हम जा चुके थे। अगर यहाँ पर है होता वी हैव गॉन तो मतलब होता हम जा चुके हैं। इस तरीके से पास्ट परफेक्ट ज़माने माजी मुकम्मल। Now next past perfect progressive tense, ज़माना माजी मुकम्मल जारी। अब यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि इन तमाम सब्जेक्ट के साथ हेल्पिंग वर्ब हैड का इस्तेमाल हुआ है, जैसे कि पास्ट परफेक्ट में हुआ था। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म उसमें आईएनजी और दोनों के हेल्पिंग वर्ब और वर्ब के दरमियान बीन का इजाफा होता है। सेंटेंस से बनेगा आई हैड बीन गोइंग, मैं जाता रहा था। याद रखिए, अगर हम प्रेजेंट टेंस की चारों टाइप्स अच्छी तरीके से समझ लेते हैं, उसे जहन नशीन कर लेते हैं, तो पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस की जो चार चार सब टाइप्स हैं उसे समझना भी आसान हो जाता है। Now next is future simple tense, ज़माना मुस्तकबिल सादा। इस जुमले में आई और वी के साथ हेल्पिंग वर्ब शैल और बाकी तमाम सब्जेक्ट के साथ विल इस्तेमाल होगा। आई शैल गो, मैं जाऊंगा। You will go, तुम जाओगे। फ्यूचर टेंस की नेक्स्ट सब टाइप है फ्यूचर प्रोग्रेसिव टेंस, ज़माना मुस्तकबिल जारी। आई और वी सब्जेक्ट के साथ helping verb shall be going, be के साथ हेल्पिंग वर्ब फर्स्ट फॉर्म के साथ इस्तेमाल होता है। You he she it they will be going. I shall be going, मैं जा रहा हूँगा। यू शैल बी गोइंग, तुम जा रहे होंगे। नेक्स्ट फ्यूचर परफेक्ट टेंस, ज़माना मुस्तकबिल मुकम्मल। इस तरीके के टेंस में जो सेंटेंस होता है उसमें सब्जेक्ट के साथ सब्जेक्ट के मुनासबत से शैल या विल का इस्तेमाल होगा। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैव और वर्ब का थर्ड फॉर्म गॉन। सेंटेंस बनेगा आई शैल हैव गॉन, मैं जा चुका होऊंगा। यू विल हैव गॉन, तुम जा चुके होंगे। अब इस तरीके के सेंटेंस में दोनों में चाहे सब्जेक्ट आई हो यू हो हैव का इस्तेमाल होता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये होगा फ्यूचर परफेक्ट टेंस, ज़माना मुस्तकबिल मुकम्मल।
Now next type is future perfect progressive, ज़माने माजी मुकम्मल जारी। यहाँ पर भी हम देखते हैं कि आई वी और शैल, वी के साथ शैल का इस्तेमाल होगा, you we they he she it के साथ विल. उसके बाद बीन गोइंग, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म I N G के साथ और उससे कबल बीन का इस्तेमाल। सेंटेंस से बनेगा I shall have been going, मैं जाता रहा होऊंगा। You will have been going, तुम जाते रहे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पर टाइप्स ऑफ टेंसेस से का सिर्फ अभी इंट्रोडक्शन देखा है। आपको सिर्फ यहाँ ये नोट करना है कि how many kinds of tenses are there and what are the sub types of tenses. इसको आप अच्छी तरीके से जहन नशीन करें। नेक्स्ट सेशन में हम इसी को जब कंटिन्यू करेंगे तो उस वक्त हम टेंसेस, अलग-अलग जो टेंसेस हैं उसमें अलग-अलग किस्म के जो सेंटेंसेस हैं वो कैसे बनाए जाते हैं। सो आप जो है इसी तरीके से मेहनत करते रहिए और इंग्लिश लैंग्वेज आसान तरीके से समझने का हमें जो मौका मिला है उसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए।